नमः संस्कृताय मित्रों, चन्द्रा इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं अखिलेश सर आज आप सभी लोगों से संस्कृत भाषा या शिक्षण से संबंधित प्रश्नों की चर्चा करता हूं, जो कि आपके CTET, MPTET, Rajasthan TET से संबंधित प्रश्न हैं। आइए देखते हैं प्रश्नों को। देखिए प्रश्न संख्या एक, प्रश्न संख्या एक में लिखा हुआ है कि कोमल शिशवः लेखनीनां पुरतः पृष्ठतः उपरितः अधः वा चालनेन आनंदम अनुभवन्ति एवं प्राथमिक लेखनम वर्तते। कोमल शिशवः, कोमल शिशु का मतलब होता है कि जैसे जो प्ले स्कूल में पढ़ते हैं, फर्स्ट क्लास में पढ़ते हैं, जो यू के जी एल के जी के जो छात्र हैं, छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं, लेखनी नाम माने कलम को, पुरतः माने आगे, पृष्ठतः माने पीछे, उपरितः माने ऊपर, अधः माने नीचे, चालने माने चलाने के द्वारा, आनंदम अनुभवती आनंद लेते हैं। एवं प्राथमिक लेखनम वर्तते, यह प्राथमिक लेख होता है। जैसे छोटे छोटे छात्र होते हैं, कलम को लेकर के ऊपर नीचे ऐसे वैसे कलम घिसते रहते हैं, ऐसे ऐसे घुमाते रहते हैं कि नहीं, इस प्रकार से वो अपना छोटे छोटे बच्चे हैं क्या जानते हैं। पुरतः माने ऊपर, पृष्ठतः पीछे, ऊपर इतः ऊपर, आधा नीचे, ऊपर नीचे, इस प्रकार से कलम को घिसते रहते हैं। तो एवं प्राथमिक लेखनम वर्तते, इस प्रकार का लेखन क्या होता है? चित्रांकन होता है, परंपरागत लेखन होता है, आविष्कार लेखन होता है कि घर्षण लेखन होता है? बताइए, घर्षण कार्य होता है, क्या होता है? अब छोटे छोटे बच्चे हैं वो तो इस प्रकार के चित्रांकन भी करना नहीं जानते हैं, परंपरागत लेख भी नहीं जानते हैं, आविष्कार लेख भी नहीं जानते हैं, तो छोटे बच्चे क्या करते हैं? आप जल्दी से उत्तर बताइए इसका। प्रश्न संख्या एक का क्या उत्तर होगा? बहुत सही, सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं। प्रश्न संख्या एक का डी होगा। क्या होगा? घर्षण कार्य। वे घर्षण कार्य कर रहे हैं, न कि चित्रांकन कर रहे हैं, न परंपरागत कर रहे हैं, न वे आविष्कार कर रहे हैं। तो प्रश्न संख्या एक का क्या होगा? डी सही होगा। ठीक है, प्रश्न संख्या दो की बात करते हैं। प्रश्न संख्या दो में देखिए लिखा हुआ है कि शिक्षा अधिकार अधिनियमः सुनिश्चितं करोति एतत् यत् प्रत्येक शिशुः। शिक्षा अधिकार अधिनियम यह सुनिश्चित करता है कि प्रत्येक शिशु, यत माने कि, प्रत्येक शिशु माने प्रत्येक छात्र, हिंदी माध्यमेन अध्ययनं करोति, हिंदी माध्यम के द्वारा अध्ययन करता है। अष्टम कक्षा पर्यंतम मातृभाषया अध्ययनं करोति, अष्टम कक्षा पर्यंत, आठवीं कक्षा के पर्यंत मातृभाषा के द्वारा अध्ययन करता है। अष्टम कक्षा पर्यंतम आंग्ल भाषा माध्यमेन अध्ययनं करोति, आठवीं कक्षा के बाद, पर्यंत का मतलब है बाद, अंग्रेजी भाषा माध्यम से अध्ययन करता है। अष्टम कक्षा पर्यंतम राज्यस्य भाषया अध्ययनं करोति, आठवीं कक्ष आठवीं कक्षा के बाद राजभाषा का भाषा के राज राज्यस्य भाषा राजभाषा के द्वारा अध्ययन करता है। बताइए क्या होगा? संस्कृत की बात चल रही है, हिंदी की बात नहीं चल रही है, ध्यान रखिएगा। तो देखिए यहाँ पर छठवीं कक्षा नहीं लिखा हुआ है, हिंदी माध्यम के द्वारा तो अध्ययन करता ही करता है, लेकिन शिक्षा अधिकार अधिनियम जो है, शिक्षा अधिकार अधिनियम ने यह सुनिश्चित किया है कि संस्कृत भाषा को द्वितीय भाषा के रूप में माना गया है और वैकल्पिक रूप में माना गया है। वैसे हमारे यहाँ संस्कृत को कक्षा छः से पढ़ाया जाता है, कक्षा छः से पढ़ाया जाता है, न कि वह प्राथमिक से पढ़ाया जाता है, प्रथम से नहीं पढ़ाया जाता है, बल्कि कक्षा छः से पढ़ाया जाता है। तो यहाँ पर छः नहीं लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ आठ, तो कक्षा आठ के बाद मातृभाषा के द्वारा अध्ययन करता है। कक्षा आठ के बाद ही मतलब कि हिंदी भाषा के द्वारा संस्कृत भाषा को भी वह पढ़ता है। ठीक है, तो प्रश्न संख्या दो का बी सही होगा। यहाँ न हिंदी माध्यम से, न ए अंग्रेजी माध्यम से और न ही डी सही होगा। प्रश्न संख्या दो का बी सही होगा। प्रश्न संख्या तीन में लिखा हुआ है कि भाषा अवगमने भाषावगमने परीक्षणे च पत्राधारः इदं निर्दिशति। भाषा अवगमन में और परीक्षण के द्वारा पत्राधार इदं निर्दिशति, पत्राधार यह निर्देशित करता है, अर्थात पोर्टफोलियो यह निर्देशित करता है। क्या निर्देशित करता है? मौखिकी परीक्षा निर्देशित करता है पोर्टफोलियो कि विद्यार्थीनाम अवगमन अभिवृद्धि सूचकम कार्य संग्रहण निश्चित काले, विद्यार्थियों की अवगमन वृद्धि का सूचक और कार्य कार्य संग्रहण निश्चित काल में होता है। कि प्रति अव, प्रति अवधौ शिक्षकेन कृतः विद्यार्थी स्वभाव लेखः, प्रति अवधि में शिक्षक के द्वारा किए गए विद्यार्थी स्वभाव लेख करता है। काल काले लेखन परीक्षा, समय समय पर लेखन की परीक्षा। तो देखिए भाषा अवगमन में और परीक्षण में जो पत्राधार यह निर्देशित करता है कि विद्यार्थियों के अवगमन वृद्धि सूचक और कार्य निश्चित काल में होना चाहिए। तो प्रश्न संख्या तीन का भी सही होगा, न ए होगा, न सी होगा और न ही डी होगा।
अब हम बात करते हैं प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या चार में देखिए लिखा हुआ है कि कक्षायाम उच्च स्वरेण वाचन समय एकः छात्रः एकत्र उच्चारणगत त्रुटिं करोति तत्र शिक्षकः। कक्षा में उच्च स्वर से वाचन के समय, बोलने के समय एक छात्र एकत्र होकर के उच्चारण गति, उच्चारण की गति में त्रुटि करोति, त्रुटि करता है। तत्र शिक्षकः, तो वहां पर शिक्षक को क्या करना चाहिए? कक्षा में उच्चारण की स्वर से, उच्च स्वर से, तीव्र स्वर से वाचन के समय, बोलते समय एक छात्र एकत्र उच्चारणगत त्रुटि करोति, एकत्र उच्चारणगत की त्रुटि करता, बोलते समय वह गलती कर देता है। तत्र शिक्षकः, वहाँ शिक्षक क्या करेगा? कक्षायाम ऊंचैः वाचनार्थम कदापि अवसरं न ददाति। कक्षा में ऊंचा बोलने के लिए किसी भी कदापि अवसरं न ददाति, कभी अवसर नहीं देता है। तम उपविशत इत उक्त्वा अपरम छात्रं वक्तुं प्रेरयति। उसको उपविशत माने खड़े होने के लिए कह करके अपरम छात्रं वक्तुं प्रेरयति, दूसरे छात्र को बोलने के लिए प्रेरित करता है। अशुद्धोच्चारणं भर्त्सयति, अशुद्धोच्चारण के लिए वह दंड देता है, पीड़ा देता है। दृष्टान्तानाम उपस्थापन द्वारा शुद्धोच्चारणं वदति। दृष्टान्तानाम दृष्टांत के उपस्थापन द्वारा शुद्धोच्चारण वदति माने बुलवाता है। देखिए दृष्टांत का मतलब है कि जहाँ पर वह गलत करता है वहाँ पर वह निर्देशित करके शुद्धोच्चारण करता है। कोई भी छात्र है बोलते समय अगर कहीं गलती करेगा तो अध्यापक का मुख्य कर्तव्य क्या है कि जहाँ वह गलती कर रहा है, दृष्टांत का मतलब है वहाँ निर्देश करके कि देखो बेटा यहाँ तुम गलत कर रहे हो, यहाँ आपको इस प्रकार से बोलना है। तो क्या करेगा, शुद्धोच्चारणम वदति। तो प्रश्न संख्या चार का क्या होगा, डी सही होगा, न ए होगा न बी होगा और न ही सी होगा। प्रश्न संख्या पांच की बात करते हैं। प्रश्न संख्या पांच में देखिए लिखा हुआ है कि वृक्षारोपणम इति विषयम् अधिकृत्य चतुर्थ कक्षायाः संस्कृत विषयस्य छात्रान् पाठयितुं शिक्षकस्य कृते अधोलिखितेषु कतमः मार्गः सर्वोत्तमः स्यात्। वृक्षारोपण नाम का इति विषयम, ऐसा विषय है वृक्षारोपण, अधिकृत माने अधिकृत करके चतुर्थ कक्षाया चौथी कक्षा के संस्कृत विषय के छात्रों को पठायितुं माने पढ़ने के लिए शिक्षकस्य कृते शिक्षक के द्वारा अधोलिखितेषु नीचे लिखे हुए कतमः मार्गः सर्वोत्तमः स्यात्, कौन सा मार्ग सबसे अच्छा है।
वृक्षारोपण नाम का एक पाठ है, उस क, उस कक्षा के चौथी कक्षा के छात्र हैं जो संस्कृत विषय में छात्रों को पढ़ने के लिए शिक्षक के द्वारा किया जाता है। और नीचे लिखे में से कौन सा विकल्प शुद्ध होगा? एतद् विषय सूचना नाम संग्रहम कर्तुम छात्रान् प्रेरयेत। इस विषय में, इस विषय की सूचना में, इस विषय की सूचना में, इस विषय की सूचना को संग्रह करने के लिए छात्रों को प्रेरित करना चाहिए। इस विषय में सूचना के लिए छात्र, इस विषय में सूचना को संग्रह माने एकत्रित करने के लिए छात्रों को प्रेरित करना चाहिए। विभिन्न चित्रैः सह बोध पत्राणाम उपयोगः, विभिन्न चित्रों के सहबोध चित्रों के साथ बोध पत्रों का उपयोग करना चाहिए। कक्षायां स्व अनुभव द्वारा एतस्मिन् विषये विचार अवेशम कर्तुम छात्रान् नियोजयेत। कक्षा में अपने अनुभव के द्वारा, कक्षा में अपने अनुभव के द्वारा इस विषय में विचार, विचारावेश, विचारों, विचार करने के लिए छात्रों को नियोजित करना चाहिए। वृक्षारोपण अभियानम इति विषयोपरि एकं परिच्छेदं लेखितुं गृहकार्यं दद्यात्। वृक्षारोपण अभियान इस विषय के ऊपर एक परिच्छेद, एक परिच्छेद का मतलब एक निबंध लिखने के लिए गृह कार्य देना चाहिए। क्या होगा? देखिए सीधी सी बात है, वृक्षारोपण इस विषय को अधिकृत करने के लिए कक्षा चार के छात्रों को संस्कृत विषय में छात्रों को पढ़ाने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए, इसमें से कौन सा मार्ग सबसे अच्छा है? तो सीधी सी बात है कि एतद विषय सूचना नाम संग्रह कर्तुम छात्रान् प्रेरित। इस विषय में सूचना की, सूचना के संग्रह को करने के लिए छात्रों को प्रेरित करना चाहिए। ये देखो वृक्षारोपण नाम का एक विषय है। अब इस संग, इसका संग्रह करने के लिए छात्रों को क्या करेगा वह अध्यापक? प्रेरित करेगा। जब छात्र प्रेरित होंगे तभी वृक्षारोपण नामक विषय से संबंधित बात को कक्षा चार के छात्र जानेंगे। ठीक है, तो प्रश्न संख्या पाँच का ये सही होगा, न बी होगा, न सी होगा और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या छह में लिखा हुआ है कि एकस्मात् पाठ्यांशात् सूचनाम् आदाय तस्य शाब्दिक स्तरात् ऊर्ध्व व्याख्याकरणं कथ्यते। एकस्मात् पाठ्यांशात्, एकस्मात् माने अचानक, एकस्मात् माने एक पाठ के अंश से सूचना को आदाय माने दे करके तस्य शाब्दिक स्तरात् उसके शाब्दिक स्तरों से ऊर्ध्व व्याख्याकरणं कथ्यते। ऊर्ध्व माने ऊपर व्याख्या करने के लिए कहता है।
तो निष्कर्ष पूर्वानुमानम, तुलना, सिंहावलोकनम। कोई एक पाठ का अंश है, उसकी जानकारी, सूचना का मतलब है जानकारी लेकर के उसके शाब्दिक स्तरों के ऊपर व्याख्या करने के लिए एक अध्यापक छात्रों से लिए कहता है। तो व्याख्या का मतलब व्याकरण व्याख्या करने का मतलब है उसका निष्कर्ष देना, उसका पूर्वानुमान लगाना, तुलना करना, सिंहावलोकन करना। तो किसी भी पाठ के अंश को सूचना को दे, आदाय माने दे करके उसके शाब्दिक स्तरों से, शाब्दिक स्तरों से ऊर्ध्व माने अच्छे ढंग से व्याख्या करने के लिए कहता है। तो यहाँ पर सीधी सी बात है, वह निष्कर्ष निकालना चाहता है। तो प्रश्न संख्या छः का ये सही होगा, वह पूर्वानुमान, तुलना और सिंहावलोकन नहीं करना चाहता है। ठीक है, प्रश्न संख्या सात में लिखा हुआ है कि मातृभाषायाः पृथक कस्याञ्चित् अन्य भाषायाः अधिगमः नाम बहुभाषिकता इत्येत अस्ति। मातृभाषा का पृथक करके कस्याचित माने किसी अन्य भाषा के अधिगम माने अध्ययन का नाम बहुभाषिकता इति एतत् अस्ति। नाम बहुभाषिकता है इति एतत्, ऐसा है। मातृभाषा को अलग करके कस्याचित माने किसी अन्य भाषा का अध्ययन करने का नाम बहुभाषिकता है, एतत् अस्ति, यह है, क्या है? पद्धति रूपेण, सिद्धांत रूपेण, संसाधन रूपेण, अवरोध रूपेण। देखिए, मातृभाषा को अलग अलग करके अगर किसी अन्य भाषा का अध्ययन करना बहुभाषिकता नाम है तो उसको हम संसाधन रूप कहते हैं। ठीक है, पद्धति रूप से नहीं, सिद्धांत रूप से नहीं, अवरोध रूप से नहीं। पद्धति का मतलब यहाँ होगा नहीं, सिद्धांत तो होगा नहीं, अवरोध होगा नहीं। संसाधन के रूप में ही अन्य भाषाओं का अध्ययन बहुभाषिकता है। अन्य भाषाओं का अध्ययन बहुभाषिकता के रूप में हम संसाधन के रूप में उसका हम अध्ययन करते हैं। ठीक है ना, मातृभाषा को, मातृभाषा का अलग करके, मातृभाषायाः पृथक कस्याचित, मातृभाषा को अलग करके किसी अन्य भाषा का अध्ययन बहुभाषिकता नाम है, एतत् अस्ति, यह है, क्या है, वह संसाधन रूप में है। ठीक है, प्रश्न संख्या सात का सी सही होगा। प्रश्न संख्या आठ में लिखा हुआ है कि आंग्ल भाषाया लैटिन, ग्रीक, संस्कृत आदि भी, संस्कृत आदि विभिन्न भाषाभ्यः शब्दाः गृहीताः स्वीकृताः च आंग्ल भाषायाः एतद् वैशिष्ट्यं कथ्यते। आंग्ल भाषा के द्वारा, आंग्ल भाषा या आंग, अंग्रेजी भाषा के द्वारा, लैटिन, ग्रीक, संस्कृत आदि विभिन्न भाषाओं के द्वारा भाषाओं के लिए शब्दाः गृहीताः स्वीकृताः च, संस्कृत आदि विभिन्न भाषाओं के शब्दों को ग्रहण करके स्वीकृत करके आंग्ल भाषाया आंग्ल भाषा का एतद् वैशिष्ट्यं कथ्यते।
एतद विश, यह विशेषता कही जाती है। आंग्ल भाषा की एतद वैशिष्ट्यम कथ्यते, आंग्ल भाषा की यह विशेषता कही जाती है। आंग्ल भाषा के द्वारा, अंग्रेजी भाषा के द्वारा लैटिन, ग्रीक, संस्कृत आदि विभिन्न भाषाओं के शब्दों को ग्रहण करके और स्वीकृता हमारे स्वीकृत किए गए हैं। आंग्ल भाषायाः अंग्रेजी भाषा का यह विशेषता कही जाती है। देखिए, अंग्रेजी भाषा में लैटिन भाषा है, ग्रीक भाषा है, संस्कृत भाषा है। तो संस्कृत भाषा, अंग्रेजी भाषा की विशेषता क्या कही जाती है? शब्द रचना, रूप रचना, भाषणम माने बोलना, ग्रहणशीलता। अंग्रेजी भाषा में जो अन्य भाषाओं का सम्मेलन हुआ है, लैटिन, ग्रीक, संस्कृत आदि भाषाओं को जो अंग्रेजी भाषा के द्वारा, देखिए अंग्रेजी भाषा के द्वारा जो ग्रहण किया गया है, स्वीकार किया गया है, वह ग्रहणशीलता कही जाती है। क्या कही जाती है? ग्रहणशीलता की जाती है, क्योंकि अंग्रेजी भाषा में अन्य भाषाएं भी समाहित हैं, क्योंकि संस्कृत भाषा के द्वारा ही अन्य भाषाएं उत्पन्न हुई हैं। लैटिन भाषा भी अंग्रेजी, अंग्रेजी भी लैटिन भाषा, ग्रीक भाषा, संस्कृत भाषा, ये सब प्राचीन भाषा है और अंग्रेजी भाषा बाद की भाषा है, ठीक है ना। तो अंग्रेजी भाषा की क्या विशेषता है? तो अंग्रेजी भाषा की विशेषता है कि वह ग्रहणशीलता है, न कि शब्द रचना है, न रूप रचना है और न ही भाषणम है। तो प्रश्न संख्या आठ का सी सही होगा। प्रश्न संख्या नौ में लिखा हुआ है कि बालानाम ध्यानावधि लघ्वी वर्तते, अतः शिक्षक बालकों का ध्यान, बालकों के ध्यान अवधि माने समय, ध्यान के समय लघ्वी, लघ्वी माने कमजोर होती है, बालकों की ध्यान अवधि लघु माने लघु होती है, छोटी होती है, अतः शिक्षक, अतः शिक्षक को क्या करना चाहिए? प्रत्येक कालांशस्य अन्ते विराम दद्यात, प्रत्येक समय के अंत में विराम देना चाहिए। विषयस्य विस्तृत वर्णने ध्यानं दद्यात, विषय के विस्तृत वर्णन में ध्यान देना चाहिए। सावधानतायाः अभाव कारणात् भर्तये भर्त्सयेत, सावधानतायाः सावधानी के अभाव के कारण से भर्तेश माने गलती करते हैं, भर्स एत माने गलती करते हैं। छात्राणाम कृते छात्रों के लिए क्रियाकलाप मूलकानाम कार्याणाम नियोजनम कुर्यात्, छात्रों के छात्राणाम कृते छात्रों के क्रियाकलाप मूलक कार्यों का नियोजन करना चाहिए। देखिए बालकों के ध्यान अवधि के समय जो छोटी छोटी लघु माने जो गलती करते हैं, उन छात्रों के लिए क्रियाकलाप मूलक क्रियाकलाप मूलक कार्यों का नियोजन करना चाहिए, जिससे उनका ध्यान कहीं भटके न। तो प्रश्न संख्या नौ में कौन सा उत्तर सही होगा?
ए बी सी डी क्या सही होगा बताइए। इसमें समय के अंत में विराम नहीं देना चाहिए, विषय का विस्तृत वर्णन करने में ध्यान देना चाहिए, यह भी नहीं होगा। सावधानी के साथ अभाव गलती करते हैं, यह भी नहीं होगा। प्रश्न संख्या नौ का डी सही होगा, ठीक है ना। छात्रों के क्रियाकलाप मूलक कार्यों का अच्छी तरह से नियोजन करना चाहिए। प्रश्न संख्या दस में लिखा हुआ है कि अध्यापकः विद्यार्थिनां ध्यानम् आकर्षयितुं शारीरिक भंगिमानां वाचिक भंगिमानां च प्रयोगं करोति, एतत् कौशलं नाम। अध्यापक विद्यार्थियों के ध्यान को आकर्षित करने के लिए, अध्यापक अध्यापक विद्यार्थियों के ध्यान को आकर्षित करने के लिए शारीरिक भाव भंगिमाओं को और वाचिक भाव भंगिमाओं को <clears throat> प्रयोगम करोति, प्रयोग करता है। एतत् कौशलम नाम, यह कौशल है। यह कैसा कौशल है? मतलब विद्यार्थियों के ध्यान को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए कोई अध्यापक है वह पढ़ा रहा है, बात को समझिएगा, अध्यापक है वह पढ़ा रहा है और विद्यार्थी जो है इधर उधर अपने दिमाग को लगा रहे हैं, तो विद्यार्थियों को ध्यान को आकर्षित करने के लिए वह अध्यापक जो है शारीरिक भावभंगिमा करता है, वाचिक भाव माने वाणियों की भावभंगिमा का प्रयोग करता है। एतत् कौशल नाम, यह कौशल क्या कहलाता है? निदर्शन कौशल, प्रस्तुत परिचय, उद्दीपन भिन्नता, पुनर्बलन। क्या कहलाता है? हाँ, यह निदर्शन कहलाता है। क्या कहलाता है? निदर्शन कौशल कहलाता है। निदर्शन, निर्दर, निदर्शन का मतलब है निर्देश। जब अध्यापक अपनी शारीरिक और वाचिक माने वाणी की भावभंगिमाओं के द्वारा पढ़ाता है तो छात्र बड़े ही निर्देशित भाव से, बड़े ही आकर्षित भाव से उस अध्यापक को बड़े ही ध्यान से देखते हैं और सुनते रहते हैं। तो यहाँ पर किस प्रकार का कौशल है? निदर्शन कौशल है। निदर्शन का मतलब निर्देशित कौशल है। वह प्रस्तुत परिचय, उद्दीपन और पुनर्बलन नहीं है। तो प्रश्न संख्या दस में ए सही होगा। प्रश्न संख्या ग्यारह की बात करते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह में लिखा हुआ है कि श्रेया उत्तर लेखन समय भूतकालिक वाक्यानां लेखने तथा समर्था न दृश्यते इति शिक्षकेण परिलक्षितम, किंतु शिक्षकस्य सन्निधौ सहपाठिनां वा सहयोगेन सा भूतकालिक प्रयोगं कर्तुं शक्नोति, एतत् मार्गदर्शनम् अस्ति। श्रेया नाम की एक बालिका है जो उत्तर लिखते समय भूतकालिक वाक्यों का लेखन में, भूतकालिक माने भूतकाल के वाक्यों को लिखने में तथा समर्था न दृश्यते, वह समर्थ नहीं होती है और न वह देखती है। इत शिक्षक शिक्षकेण परिलक्षितम, ऐसा शिक्षक के द्वारा परिलक्षित होता है।
ठीक है ना। एक श्रेया नाम की बच्ची है जो उत्तर लिखते समय भूतकालिक वाक्यों के लिखने में समर्था न दृश्यते, समर्थ होकर के अच्छे ढंग से नहीं देखती है। इति शिक्षकेण परिलक्षितम, ऐसा शिक्षक के द्वारा देखा जाता है। किंतु शिक्षकस्य सन्निधौ सहपाठिना वा सहयोगेन सा भूतकालिक प्रयोगं कर्तुं शक्नोति। किंतु शिक्षक के समीप, सन्निधौ माने समीप, सानिध्य में, किंतु शिक्षक के सानिध्य में अथवा सहपाठियों के द्वारा सह और सहयोग के द्वारा सा वह श्रेया नाम की बच्ची भूतकालिक प्रयोगों को करने कर सकती है, भूतकालिक प्रयोग करने करने में समर्थ होती है। एतत् मार्गदर्शनम अस्ति, यह मार्गदर्शन है। यह कैसा मार्गदर्शन है? समस्या समाधानम, परामर्शः, प्रतिसूचना, प्रारंभिक सहयोग। प्रारंभिक सहयोग, प्रतिसूचना, परामर्श और समस्या समाधान कैसा होगा? यहाँ पर किस प्रकार का मार्गदर्शन किया गया है? कोई भी छात्रा है वह भूतकालिक प्रयोग करने में और लिखने में समर्थ नहीं होती है, तो अध्यापक की सन्निधि में सहपाठियों के सहयोग अथवा सहपाठियों के सहयोग से वह भूतकाल का प्रयोग करने में समर्थ होती है। भाई कोई वाक्य हमने बोला कि रमेशः विद्यालयम अगच्छत, हमने कहा रमेशः विद्यालयम अगच्छत, रमेश विद्यालय गया, ठीक है ना। हमने कहा रमेशः विद्यालयम अगच्छत, रमेश विद्यालय गया। अब ऐसा वह प्रयोग किया उसने, ठीक है, ऐसा प्रयोग किया। ऐसा प्रयोग करने के बाद जब देखा कि वह किस प्रकार का प्रयोग कर रही है, तो यहाँ पर सीधी सी बात है, अध्यापक के द्वारा उसकी समस्या का समाधान किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है? उसकी समस्या का समाधान किया जा रहा है। तो प्रश्न संख्या ग्यारह का ए सही होगा, ठीक है ना। न परामर्श होगा, न प्रतिसूचना होगी और न प्रारंभिक सहयोग होगा। प्रश्न संख्या बारह, प्रश्न संख्या बारह में देखिए लिखा हुआ है कि भाषायाः अधिगमने वृद्धि भवेत यदि, भाषा के अध्ययन में वृद्धि होती है, भाषा के अध्ययन में वृद्धि होनी चाहिए यदि, भाषायाः अधिगमने वृद्धि भवेत, भाषा के अधिगमन में वृद्धि होनी चाहिए यदि, जब क्या होगा? अध्यापकः छात्रेभ्यः कंठस्थीकरणार्थम् एकं वाक्यं ददाति, अनन्तरं कक्षायां तेभ्यः पुनरावृत्त्यर्थं कथयति। अध्यापक छात्रों के द्वारा, छात्रों के लिए कंठस्थीकरणार्थम उन्हें याद करने के लिए एक वाक्य देता है। इसके बाद कक्षा के द्वारा तेभ्यः पुनर्, उनके लिए पुनः पुनरावृत्त्यर्थम कथयति, उनके लिए पुनरावृत्ति करने के लिए कहता है। यह होगा। शिक्षकेण प्रभूतम शिक्षण सामग्र्याः प्रयोगं क्रियते, शिक्षण के द्वारा प्रभूत शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना करता है।
छात्राणां प्रगति ज्ञातुं शिक्षकैः साप्ताहिकं परीक्षणं क्रियते। छात्रों की प्रगति को जानने के लिए शिक्षक साप्ताहिक परीक्षा करता है। कक्षायां शिक्षकाः वास्तविक जीवनस्य स्थितेः निर्माणं कुर्वन्ति, यस्मिन् छात्राः परस्परं भाव विनिमयं कुर्वन्ति। कक्षा के शिक्षक, कक्षा का शिक्षक वास्तविक जीवन की स्थिति के निर्माण करता है, जिससे छात्र परस्पर भाव विनिमय करते हैं। भाव विनिमय का मतलब आदान प्रदान करते हैं। तो भाषा की अधिगमन वृद्धि में होना चाहिए। कक्षा का अध्यापक वास्तविक जीवन की स्थिति में निर्माण करता है, यस्मिन जिससे छात्र परस्पर भाव, भावों का विचार विमर्श करते हैं। तो देखिए भाषा का अधिगमन की वृद्धि कैसी होगी, भाषा के अध्ययन में वृद्धि कैसे होगी। देखिए अगर भाषा की वृद्धि अगर करना चाहते हैं, अध्ययन की वृद्धि करना चाहते हैं, तो कोई भी अध्यापक छात्र के वास्तविक जीवन की स्थिति का निर्माण करेगा और उसके बाद छात्रों के परस्पर विचारों के आदान प्रदान करने के लिए अगर वह निर्देश देता है तो वहाँ पर निश्चित रूप से भाषा में वृद्धि होगी। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या बारह का क्या सही होगा? डी सही होगा, न सी होगा, न बी होगा और न ही ए होगा। प्रश्न संख्या तेरह में लिखा हुआ है कि ऊर्जा संरक्षण विषयम अधिकृत समूहेषु सूचनात्मक चित्र निर्माण कार्यार्थम एकः शिक्षकः छात्रान् नियोजितवान्। एकस्मिन् समूहे अमित नामा कश्चित् दृष्टिहीनः अपि चित्र निर्माण कार्ये संलग्नः, तस्य सहभागिता भवेत्। ठीक है, तो ऊर्जा संरक्षण विषय को अधिकृत करके, ऊर्जा संरक्षण विषय को अधिकृत करके समूह में सूचनात्मक चित्र, समूहों में सूचनात्मक चित्र के निर्माण कार्य के लिए एक शिक्षक छात्रों को नियोजित करता है, छात्रों को एकत्रित करता है। ऊर्जा संरक्षण का ना, ऊर्जा संरक्षण नाम का विषय है, उसको अधिकृत करके, ठीक है, समूह में सूचनात्मक चित्र के निर्माण के लिए एक शिक्षक छात्रों को नियोजित करता है। एकस्मिन समूहे, एक समूह में अमित नाम का कोई छात्र है, वह दृष्टिहीन है, दृष्टिहीन होते हुए भी चित्र निर्माण कार्य संलग्न है, चित्र निर्माण कार्य में वह संलग्न है। तस्य सहभागिता भवेत्, उसकी सहभागिता होनी चाहिए। उसकी सहभागिता कैसी होनी चाहिए? प्रचार वाक्यानाम शीर्षकाणाम च लेखन द्वारा, प्रचार वाक्यों का और शीर्षकों के लेखन द्वारा, वृत्तपत्रेभ्यः पत्रिकाभ्यश्च अंशानां पृथक्कृत्य, वृत्तपत्रेभ्यः वृत्त माने गोलाकार पत्रों का और पत्रिकाओं का, पत्रिकाओं के अंशों को अलग करके, विचाराणाम आदान प्रदानेन, विचारों का आदान प्रदान के द्वारा, चित्रांकन द्वारा।
उस समूह में अब यहाँ सृजनात्मक चित्र की बात की जा रही है। सृजनात्मक चित्र के निर्माण के लिए छात्रों को एकत्रित किया गया है। अब उस समूह में एक छात्र जो है दृष्टिहीन है, अब वह चित्र निर्माण कार्य में संलग्न है। अब यहाँ पर किस प्रकार की सहयोग होगा, किस प्रकार का सहयोग होना चाहिए? तो यहाँ पर विचारों का आदान प्रदान होगा। क्या सहयोग होगा? यहाँ पर विचारों के आदान प्रदान से वह दृष्टिहीन छात्र चित्र निर्माण कर सकता है। प्रश्न संख्या तेरह का क्या सही होगा? सी सही होगा, न ए होगा, न बी होगा और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या चौदह की बात करते हैं। प्रश्न संख्या चौदह में लिखा हुआ है कि चतुर्थ कक्षायाः छात्रा हनि वदति अहं पठन कार्ये सिद्धा अस्मि, परंतु संस्कृत भाषया संभाषणे तथा न एतत् मूल्यांकनम् अस्ति। देखिए, चौथी कक्षा की छात्रा, चौथी कक्षा की छात्रा हनी वदति माने बोलती है कि मैं पठन, अहम पठन कार्य सिद्धा अस्मि, मैं पढ़ने के कार्य में सिद्ध हूँ, अर्थात मैं पढ़ने के कार्य में समर्थ हूँ, परंतु संस्कृत भाषया संभाषणे तथा न, परंतु संस्कृत भाषा के द्वारा बोल नहीं सकती, बोलने में समर्थन नहीं हूँ। एतत् मूल्यांकनम अस्ति, यह किस प्रकार का मूल्यांकन है? एक एक जो है हनी नाम, चौथी कक्षा की हनी नाम की एक छात्रा है, वह बोलने में समर्थ है, मतलब पढ़, पठन कार्य माने पठन कार्य में क्या है, वह समर्थ है, किंतु संस्कृत भाषा को बोलने में वह समर्थ नहीं है। तो यहाँ पर किस प्रकार का मूल्यांकन होगा? अधिगम में, अधिगमस्य में, अधिगमार्थम में, अधिगम रूपी, अध्ययन में, अधिगम का, अधिगम के लिए, अधिगम रूप में। तो देखिए यहाँ पर जो पठन, यहाँ पर जो मूल्यांकन होगा वह होगा अधिगम का, अध्ययन का मूल्यांकन होगा, ठीक ना। अध्ययन का मूल्यांकन का मतलब है कि अगर वह पढ़ सकती है तो बोल क्यों नहीं सकती है, इस प्रकार के अधिगम का, इस प्रकार के अध्ययन का उसका मूल्यांकन होगा। तो यहाँ पर अधिगम का मूल्यांकन होगा, ठीक है। प्रश्न संख्या चौदह का बी होगा, न अधिगम में, न अधिगम के लिए, न अधिगम रूप में। प्रश्न संख्या चौदह का बी। प्रश्न संख्या पंद्रह है, रचनात्मक मूल्यांकनम क्रियते, रचनात्मक मूल्यांकन किया जाता है सतत मूल्यांकन रूप में, सत्रांत सत्र के अंत में, सत्रादौ सत्र के पहले, एक एकस्य पाठस्य पठन पाठन समय, एक एक पाठ के समय या पढ़ते सम, पढ़ते पढ़ाते समय में। देखिए सत रचनात्मक मूल्यांकन जो होता है वह सतत मूल्यांकन के रूप में किया जाता है, वह सतत मूल्यांकन के रूप में रचनात्मक मूल्यांकन होता है, अर्थात निरंतर होता है, ठीक है। प्रश्न संख्या पंद्रह का ए होगा, न सत्र के अंत में, न सत्र के पहले, न एक एक पाठ के अंत में, ठीक है ना। प्रश्न संख्या पंद्रह का ये सही होगा। तो आज इतना ही। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। इस चन्द्रा इंस्टीट्यूट में इस समय पर पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। सभी मित्र हमारे जो हैं वो TET, CTET, सुपर टेट इत्यादि में अगर वो शीघ्रातिशीघ्र एडमिशन लेना चाहते हो तो इसका आप सभी लोग लाभ उठाएं। और रजत जी के लिए और आकाश जी के लिए आप सभी लोग कमेंट जरूर लिखिएगा। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। नमः संस्कृताय।